बहुत बार दोस्तों एंजॉयमेंट के चक्कर में हम कुछ ऐसा कर जाते हैं जो कि हमारी जान पर ही बनाती है और यही एंजॉयमेंट हमारी लाइफ की सबसे बड़ी गलती होती है। तो दोस्तों आज के इस मूवी में भी आप कुछ ऐसे ही सीख लेने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, मैं बात करने जा रहा हूँ manjummel boys के बारे में। फाइनली इसे डिज्नी हॉटस्टार पर रिलीज कर दी गई है। इसे हिंदी में भी रिलीज की गई है। मूवी बहुत ही ज़्यादा फ्रेश है, यानी कि इस मूवी को चाहे तो आप अपने फैमिली के साथ भी बैठकर देख सकते हैं। मूवी एक सच्ची घटना पर आधारित है। तो दोस्तों चलिए जानते हैं थोड़ा बहुत इस मूवी की स्टोरी के बारे में। कहानी की शुरुआत होती है manjummel boys से, जो कि एक गैंग का नाम है, यानी कि कुछ ऐसे बच्चे जो कि अपने गैंग का नाम manjummel boys रखते हैं और वो एक ट्रिप पर जाते हैं जो कि तमिलनाडु में है। वहां पर ये सभी दोस्त घूमते घूमते अचानक से ही एक दोस्त छोटे से गुफा में जाकर गिर जाता है, जिसकी वजह से उसकी मौत होते होते बच जाती है। लेकिन दूसरे दोस्त जो भी उस गुफा के बाहर रहते हैं वो किसी भी तरह से अपने दोस्त को बचाना चाहते हैं और लास्ट तक वो अपने दोस्त को बचाने में कामयाब हो पाते हैं या फिर नहीं हो पाते हैं, ये तो आपको इस मूवी को देखने के बाद ही पता चलने वाली है। मूवी की स्टोरी आपको बहुत ही ज़्यादा सिंपल लग सकती है, लेकिन जब आप इस मूवी को देख रहे होंगे तो आपकी धड़कनें बहुत ही ज़्यादा तेज होने वाली होंगी। मूवी को अगर हम हॉलीवुड के साथ भी कंपेयर करते हैं तो भी ये मूवी सबसे बेस्ट ही होगी, क्योंकि हॉलीवुड में भी इस तरह की खतरनाक सर्वाइवल मूवीज नहीं दिखाई गई होगी जितनी की इस मूवी में दिखाई गई है। मूवी की स्टोरी पूरी तरह से सच्ची है और इस सच्ची घटना को ही ये पूरी की पूरी मूवी आपके सामने प्रेजेंट करती है, यानी कि इस मूवी में आपको कुछ ज़्यादा मसाला देखने के लिए नहीं मिलने वाला होगा। सिंपल सी स्टोरी को बड़े ही सिंपल तरीके से प्रेजेंट की गई है, लेकिन इसकी सर्वाइवल एक्टिविटी आपके सांसें रोकने के लिए काफ़ी है। मूवी की स्टार्टिंग से लेकर मूवी की एंड तक आपको किसी भी जगह पर बोरियत फील नहीं होने वाली होगी। सबसे बड़ी बात दोस्तों इस मूवी की यह है कि जब दोस्त गुफा में गिर जाता है वो पुलिस के पास जाता है, लेकिन पुलिस भी उसकी सहायता करने के लिए तैयार नहीं होती है। इसी बीच एक दोस्त जो कि अपनी जान पर खेलकर अपने दोस्त को बचाने की कोशिश कर रहा होता है और लास्ट तक वो अपने दोस्त को बचाने में कामयाब हो पाता है या फिर नहीं हो पाता है, ये तो आपको इस मूवी को देखने के बाद ही पता चलेगी। मूवी की हर एक चीज, हर एक सीन बहुत ही ज़्यादा परफेक्ट तरीके से प्रेजेंट की गई है। इवन सबसे बड़ी बात दोस्तों इस मूवी की यह है, जब वो लड़का उस गुफा में गिर रहा होता है तब उस सीन को बड़ी ही इंटरेस्टिंग तरीके से आपके सामने प्रेजेंट की गई है, यानी कि उसके गिरने के हर एक सीन, हर एक चोट को दिखाने की कोशिश की गई है और गिरने के बाद उसकी हालत कैसी होती है ये भी इस मूवी में दिखाई गई है। मूवी में किसी भी तरह का कोई भी फॉल्ट आप नहीं निकाल सकते हैं। मूवी बहुत ही इंटरेस्टिंग तरीके से प्रेजेंट की गई है। आप ये भी कह सकते हैं कि ये पूरी की पूरी मूवी बड़ी ही मेहनत से बनाई गई है। इस मूवी को देखने के बाद आपके दिमाग में सिर्फ यही दौड़ रहा होगा, इतनी सिंपल सी स्टोरी को इतनी अच्छी तरह से किस तरह प्रेजेंट की गई है। तो दोस्तों अब बात करते हैं इस मूवी की रेटिंग के बारे में। तो दोस्तों मेरे लिए तो ये मूवी रही एकदम अमेजिंग और इस मूवी को अगर मैं रेटिंग दूँ तो मैं इसे रेटिंग दूंगा फाइव में फोर पॉइंट फाइव स्टार, क्योंकि मूवी में मुझे किसी भी तरह का कोई भी फॉल्ट नजर नहीं आया। मूवी की प्रेजेंटेशन बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग तरीके से की गई है। मूवी की हर एक सीन पर बहुत ही ज़्यादा ध्यान दिया गया है। हर एक चीज़ आपको बहुत ही ज़्यादा ओरिजिनल लगने वाली होगी। इवन सबसे बड़ी बात दोस्तों इस मूवी की यह है, इस मूवी में जब वो लड़का सुरंग में गिर रहा होता है उसके साथ कितनी सारी घटनाएं घटती हैं उन कुछ सेकंड्स में, ये सारी की सारी चीज़ें दिखाई गई हैं इस मूवी में। तो दोस्तों मूवी देखना ना देखना आपके ऊपर डिपेंड करता है, लेकिन ये मूवी एटलीस्ट किसी को भी निराश नहीं करने वाली होगी। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आज का ये रिव्यू आपको पसंद आया होगा। तो फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ।